सो हेलो एवरीवन तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन नेवी एमआर की मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ साइंस के क्वेश्चन। तो जैसे कि आप लोग को पता होगा, कल मैंने आपको जीके का वीडियो और उसके बाद आपका मैथ का वीडियो मैंने प्रोवाइड करवा दिया था। और जैसे कि मैंने शाम को लाइव आ गया था तो इस कारण से आपका साइंस का क्वेश्चन नहीं मिला। तो आज मैं आपको साइंस का क्वेश्चन क्लियर कर दूंगा, उसके बाद आपका जाएगा जीके और जीके के बाद आपका मैथ, ठीक है। तो मेक श्योर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो भी मेरे नए नए वीडियो आएंगे तो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं अपना टॉपिक को स्टार्ट कर तो देखिए यहाँ पे आपका सबसे पहला क्वेश्चन में है, कार बैटरी में एसिड प्रयुक्त होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सल्फ्यूरिक अम्ल, जो कि कार की बैटरी में एसिड जो रहता है वो सल्फ्यूरिक अम्ल रहता है, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू, टू में मोह किसका मात्रक है? तो आपका जो सेकंड का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, विद्युत चालकता का। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड कि तैरना न्यूटन की गति के किस नियम पर आधारित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तीसरा नियम पर आधारित है। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर फोर कि वर्षा की बूंदों का गोल होना निम्न में से किसके कारण होता है? तो आपका जो फोर का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, पृष्ठ तनाव के कारण, जो कि वर्षा की जो बूंदें होती है जो आती है नीचे तो वो गोल हो जाता है पृष्ठ तनाव के कारण। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव, लिफ्ट में चढ़ने पर व्यक्ति के भार में क्या परिवर्तन होगा? घटेगा, स्थिर होगा, बढ़ेगा, शून्य होगा। तो आपका जो फाइव का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बढ़ता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में कि विद्युत विभव का मात्रक है, तो विद्युत विभव का मात्रक होता है वोल्ट, ठीक है। क्वेश्चन इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, तो सेवन में आपका न्यूटन के गति, न्यूटन की गति के द्वितीय नियमानुसार बल है, तो आपका जो सेवन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, द्रव्यमान गुना त्वरण। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर एट, तो एट में आपका एक समान एक समान त्वरण से सरल रेखीय गति करती किसी वस्तु के लिए गति का प्रथम समीकरण होगा। तो इसका जो एट का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, v बराबर you plus A T. उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नाइन, तो नाइन में यदि बंद थर्मस में रखी बर्फ को तेजी से घुमाया जाए तो क्या होगी? तो देखिए आपका जो नाइन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बर्फ पिघल जाएगी। अगर किसी भी बोतल हो, अगर बोतल में भी रख ऐसे कर सकते हैं देखकर, तो अगर उसमें बर्फ़ अगर जमा होगा फ्रिज में रखे हुए बर्फ़ को, तो अगर बोतल में रहता है ना, अगर उसके हिलाएंगे तो वो पिघल जाता है बर्फ़, ठीक है। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर टेन, तो टेन में किसी ताप पर ध्वनि का वेग जीरो डिग्री सेल्सियस के ताप के वेग से दुगना हो जाता है कि तो इसका मान कितना होगा? तो दो आपका टेन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस।
उसके बाद में आपका इलेवन किलोवाट घंटा मात्रक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जितना भी मात्रक होगा ऐसा ही मात्रक आपको याद कर लेना है। और जैसे कि मैंने आपको कप एंड ट्रॉफी से भी क्वेश्चंस को बताया हूँ, उसको भी याद कर लेना है, क्योंकि एक एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे इस बार और पूछे जाते हैं। तो इलेवन का जो आपका किलोवाट घंटा का मात्रक इसका हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए जो ऐसे क्वेश्चन हैं तो ये हर बार ही कम से कम ये क्वेश्चन आया था। इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका विद्युत ऊर्जा इलेवन का, ठीक है। उसके बाद में आपका ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का जो है इसका देखिए प्रतिध्वनि के लिए कम से कम दूरी होनी चाहिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर है सोलह पॉइंट सिक्स मीटर। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो थर्टीन में कि जब गोली लक्ष्य पर लगती है तो कभी चमक होती है, तो जो आपका थर्टीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, गतिज ऊर्जा उष्मा ऊर्जा में बदलने के कारण। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो फोर्टीन में कि लिफ्ट में एक मनुष्य का आभासी भार उसके वास्तविक भार से कम होगा जबकि लिफ्ट, तो इसका जो फोर्टीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, नीचे की ओर समान त्वरण से आ रहे हो। उसके बाद में फिफ्टीन, क्या कारण है कि एक लोहे की छोटी सी कील पानी में डूब जाती है जबकि पारे में तैरती हैं, तो इसका जो फिफ्टीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, ठीक है, पारे का घनत्व पानी से अधिक होता है इसलिए आपका जो छोटी जो कील होती है पानी में डूब जाती है और पारे में तैरती है, इसी कारण से। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन में कि श्वेत द्वीप वस्तु का ताप होता है कितना होता है, तो सिक्सटीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सोलह सौ डिग्री। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तो सेवनटीन विटामिन डी की कमी से रोग होता है, तो सब लोग को पता होगा, जैसे कि मैंने एक बार बता दिया हूँ इस क्वेश्चन को। तो ये आपका जो सेवनटीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, आप लोग ये कमेंट सेक्शन बताया क्योंकि मैंने आप लोग को ये बता दिया हूँ कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है। उसके बाद में आपका एटीन कि सबसे बड़ा ग्रह है, तो आपका जो एटीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति ग्रह। उसके बाद में आपका नाइनटीन, तो नाइनटीन में आपका एक हॉर्स पावर के वाट होते हैं, तो नाइनटीन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सात सौ छियालीस। उसके बाद में ट्वेंटी, घड़ी की चाबी भरने में उसमें ऊर्जा संचित होती है, तो इसका ट्वेंटी का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी स्थितिज ऊर्जा। उसके बाद में ट्वेंटी वन, ताप बढ़ने पर वस्तु की प्रस्थन प्र, प्रत्यास्थता गुणांक क्या होता है, कम हो जाता है, बढ़ जाता है, कोई प्रभाव नहीं होता है, तो आपका ट्वेंटी वन का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए कम हो जाता है। उसके बाद में आपका ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में कि निम्न में निम्न कौन सा ऊष्मा का सर्वोच्च चालक है, तो ये आपका जो ट्वेंटी टू का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो कि चांदी होता है सबसे ऊष्मा। अगर आप लोग मतलब कि सबसे ज़्यादा ऊष्मा प्राप्त करना चाहते हैं तो चांदी का जो भी आप लोग अगर गाँव में अगर देखे होंगे जो तार होते हैं उसमें अगर चांदी का आगे लगा के अगर आप लोग बिजली लेंगे तो बहुत ज़्यादा उष्मा होता है। उसके बाद में ट्वेंटी थ्री की शराब शराब के रूप में कौन सा पदार्थ प्रयुक्त होता है? तो आपका जो ट्वेंटी थ्री का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, इथाइल अल्कोहल। उसके बाद में ट्वेंटी फोर की सरल आवर्त गति में किसका मान स्थिर नहीं रहता है? तो आपका ट्वेंटी फोर का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, वेग का। उसके बाद में ट्वेंटी फाइव किरचॉफ के नियम, किरचॉफ के नियम के अनुसार निश्चित ताप पर वस्तु की उत्सर्जन क्षमता एवं अवशोषण क्षमता का अनुपात निर्भर करता है। तो आपका ट्वेंटी फाइव का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो ये आपका डी हो जाएगा। तो डी में वस्तु के ताप पर विकिरण की तरंग दैर्ध्य पर। तो ये आपका आज मैंने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करवा दिया और हो आपको आज मैं अभी कुछ देर बाद अभी मैं आपको जीके का करवा दूंगा और जीके करवाने के बाद आपका मैथ का जाएगा, ठीक है। तो यही कुछ क्वेश्चंस करवाना था ट्वेंटी फाइव। तो अगर आप लोग की वीडियो पसंद आए तो please like share comment जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी बता देना कि इंडियन Navy एमआर की इसी चैनल पर प्रिपरेशन चल रही है। और इसमें एक और बदलाव हो गया हो क्योंकि यहाँ पे वाई ग्रुप का भी प्रिपरेशन कल से आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो जिनको जिनको ज्वाइन करना है जल्दी से जल्दी कर लो। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।